हेलो पेरेंट्स, मैं हूँ पूजा राजपूत और आज से हम एक नई सीरीज़ स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है बेबी का वज़न। एक नए पेरेंट्स के लिए ये सारी चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं। उन्हें पता होना चाहिए कि उनका बेबी जो है कितना ग्रोथ कर रहा है। और नए पेरेंट्स बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम फेस करते हैं कि उनका बेबी जो है कई बार सही से फीड नहीं करता और जब वो थोड़ा बड़ा होता है उसके बाद जब उसे हम खिलाने लगते हैं सिक्स मंथ बाद तो वो ठीक से चीज़ों को खाता ही नहीं है। हमें बहुत ज़्यादा उसके आगे पीछे घूमना पड़ता है। उसके बाद भी इवन कई बार बेबी कुछ भी नहीं खाते हैं, उनके लिए जो चीज़ें बनाई गई हैं जैसे सेरेलैक्स हुआ और भी ये सारी चीज़ें हुई, तो बेबी कुछ भी खाना पसंद नहीं करते हैं। और जो पेरेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं इस बात को लेके कि उनका बेबी ठीक से नहीं खा रहा है, वो दूध भी ऊपर का ठीक से नहीं पी रहा है, जिसके कारण से बेबी का जो वेट बढ़ना चाहिए वो बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहा है। तो ये सारी प्रॉब्लम जो आपको होती है उन सभी का सॉल्यूशन एक एक करके सीरीज़ में हम आपको बताएंगे। इसीलिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो सारे वीडियो सीरीज़ के रहेंगे वो आपको टाइमली मिलते रहेंगे। आज इस सीरीज़ की जो हम स्टार्टिंग करने वाले हैं वो हम इस बात से करने वाले हैं कि बेबी का वेट होना कितना चाहिए। तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एक साल तक के बेबी का वेट कितना होना चाहिए ताकि आप उस चीज़ से पहले ये अंदाज़ा लगा सकें कि आपका बेबी जो है उसका सही वेट अभी है या फिर वो अंडर वेट है या फिर उसका ज़्यादा ही वेट है, क्योंकि अंडर वेट होना या ज़्यादा वेट होना दोनों ही बच्चों के लिए कहीं ना कहीं हानिकारक हो जाता है। तो उसका एवरेज कितना वेट होना चाहिए ये चीज़ हम आपको बताएंगे। फिर उसके अकॉर्डिंग अगर आपका बेबी का एवरेज वेट मेंटेन नहीं है तो आप उसे कैसे सही करेंगे, क्या-क्या प्रिकॉशंस उसके लिए आपको लेना है, वो सारी चीज़ें हम आगे डिस्कस करेंगे। बट आज हम आपको बता देते हैं कि जब भी बेबी का बर्थ होता है उस समय बेबी का जो भी वेट होता है तो आने वाले तीन से चार महीने का जब बेबी होता है उस समय में बेबी का जो वज़न है उससे दो गुना हो जाना चाहिए। जो बेबी पूरी तरह मदर फीड पर डिपेंड है ये हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। उसके बाद जब आपका बेबी लगभग एक साल का होने वाला होता है उस समय बेबी का जो वेट है वो पूरा जब से वो हुआ था उस समय से तीन गुना हो जाना चाहिए। सिक्स मंथ के बाद जो बेबी मदर फीड लेते हैं प्लस में वो थोड़ा बहुत ऊपर का खाने लगते हैं, फार्मूला मिल्क लेने लगते हैं, तो वो सभी जो है चलेगा। उसके बाद बेबी का कम से कम तीन गुना वेट होना चाहिए, उससे थोड़ा ज़्यादा ही होता है तो चलेगा, बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और अगर तीन गुना से कम होता है तो इसका मतलब आपके बेबी को जो है ज़्यादा खाने पीने की और ज़्यादा न्यूट्रिशंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उस टाइम पे आपको बेबी का ज़्यादा ख्याल रखना होगा। बेबी का वेट बढ़ाने के लिए कुछ प्रोडक्ट्स मार्केट में भी अवेलेबल होते हैं जो लोकल स्टोर पे तो जनरल नहीं मिल पाते, लेकिन अगर आप ऑनलाइन उन्हें ख़रीदते हैं तो वो आपको रिजनेबल प्राइस पर भी मिल जाएंगे और बेबी के लिए फ़ायदेमंद भी होते हैं। उनका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। यदि आप भी बेबी के लिए वो प्रोडक्ट्स लेना चाहें तो आप ऑनलाइन उन्हें ख़रीद लीजिएगा, वो बेबी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियोज़ अब लेकर आएंगे कि यदि आपके बेबी का वेट प्रॉपर नहीं है तो आपको अब उसकी केयर कैसे करनी है, क्या क्या चीज़ें आपको उसे खिलानी है ताकि आप बेबी का वेट मेंटेन कर सकें। इसीलिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सारे वीडियोज़ आपको टाइमली मिल सकें। Thank you for watching my video.